Hello everyone, welcome back to my YouTube channel that's something special by Pooja. आज मैं बनाने वाली हूँ kathal ki sabji. तो कटहल को मैंने बिल्कुल भी फ्राई नहीं किया है, तो मैंने कैसे बनाई है सब्जी आगे मैं आपको बताती हूँ। तो चलिए फिर रेसिपी को शुरू करते हैं। तो कटहल को मैंने इस तरीके से काट लिया है, तो इसे मैं अभी बॉईल करती हूँ। तो बॉईल करने के लिए मैंने इसमें डाल दिया है पानी और हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ी सी हल्दी। तो इसे हम अभी बॉईल कर लेते हैं। पाँच दस मिनट इसे बॉईल होने के लिए लग जाते हैं, तो इसे आराम से बॉईल होने देते हैं। तब तक हम मसाला बनाते हैं। कटहल को मराठी में फनस की सब्जी ऐसे बोलते हैं। तो चलिए मसाले बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने मसालों के लिए लिया है प्याज, एक बड़ा प्याज मैंने इसे चॉप कर लिया है, और लहसुन की कलियाँ, दस बारह लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा अदरक, और लिया है एक दो तेज पत्ता, जावित्री, सिनेमन स्टिक और एक चक्रफूल लिया है। तो ये थोड़ा-थोड़ा ही मसाला हमें लेना है। तो अभी हमें प्याज और जो गरम मसाले हैं उन्हें सेक लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक तवा लिया है, तो उस पर मैं मसालों को सेक लेती हूँ। थोड़ा सा एक चम्मच ऑयल डालना है और थोड़ा सा इसे ब्राउन होने तक हमें इसे सेक लेना है। जो मैंने थाली में मसाला रखा है तो वो मैंने घर पे बनाया है। तो वो मसाला मैंने कैसे बनाया है ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में आपको शेयर किया था, फिर भी इसमें आपको मैं बताती हूँ। जो ड्राई कोकोनट होता है उसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था और इसी तरीके से मैंने उसे तवे पे थोड़ा सा ऑयल डाल के सेक लिया था। उसके बाद धनिया को भी मैंने इसी तरीके से थोड़ा सा ऑयल डाल के सेक लिया था और उसे मैंने ग्राइंड कर लिया था और उसके बाद उसे एक डब्बे में स्टोर करके रख दिया है। तो कभी भी मुझे इस गरम मसाले की जब सब्ज़ी बनानी होती है तो वो मसाला मैं इसमें डाल देती हूँ। अगर आपको उस तरीके से मसाला नहीं बनाना है तो इसमें आपको थोड़ा सा धनिया और जो नारियल होता है उसे डालना है, तो उसे भी हमें इस तरीके से थोड़ा सा ऑयल डाल के सेक लेना है। अगर धनिया भी नहीं है तो धनिया पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए जो मसाले हैं गरम मसाले, मैंने थोड़ा थोड़ा ऑयल डाल के उसे सेक लिया है। तो इसी तरीके से आपको सारे मसालों को सेक लेना है। तो मसालों को सेकते टाइम हमें गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। तो सारे मसाले को अभी मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ग्राइंड करने के पहले और एक बार देखते हैं कि मसालों में हमें और क्या-क्या चीज़ें डालनी है। तो यहाँ पे मैंने जो भी मसाले को फ्राई किया है वो मैंने एक प्लेट में लिए हैं, और जिसे मैंने नहीं फ्राई किया था वो है लहसुन, अदरक, और इसमें मैंने थोड़ा सा क्यूमिन सीड डाल दिया है यानी जीरा। तो जीरा मैंने यहाँ पे डाल दिया है आधा चम्मच। उसके बाद जो मैंने आपको गरम मसाला बताया था वो मैंने इसमें डाल दिया है, और थोड़ा सा धनिया, तो हरा धनिया भी मैंने इसमें अभी डाल दिया है। तो इसे हम अभी ग्राइंड कर लेते हैं। तो ग्राइंड करने के टाइम हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालना होता है, तो पानी भी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, आधा कप पानी आप डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने मसालों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। तो अभी एक कढ़ाई लेनी है, कढ़ाई को गैस पे रखना है। गैस का फ्लेम हमें स्लो रखना है, स्लो यानी मीडियम रखना है। कढ़ाई में मैंने डाल दिया है तीन चम्मच ऑयल। ऑयल को हम गर्म होने देते हैं, उसके बाद इसमें डाल देते हैं मसाले। तो ऑयल गर्म हो गया है, तो मैंने अभी इसमें डाल दिया है मसाला जो हमने ग्राइंड करके रखा है, वही मसाला इसमें डाल देना है।
इस तरीके से अगर आप घर पे मसाला बनाते हैं तो जो हमारी सब्ज़ी है बहुत ही टेस्टी बनती है, एकदम से साउजी टाइप जो सब्ज़ी बनती है वैसे ही हमारी सब्ज़ी घर पे बनती है। मसालों को इसी तरीके से अच्छे से पकने देना है जब तक कि उसमें ऊपर से तेल ना छूटे, और उसके बाद थोड़ा सा मैं इसमें गर्म पानी डाल देती हूँ। आपको मैंने पहले भी बताया था कि गर्म पानी अगर मसालों की सब्ज़ी में आप डालते हैं तो मसाले की सब्ज़ी अच्छी बनती है। तो इसीलिए कभी भी अगर आप मसाले की सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें गर्म पानी ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही मसालों को पकने देते हैं। जब तक इसके ऊपर तेल नहीं छूटता है तब तक हमें इसे पका लेना है। देखिए इस तरीके से ऊपर से तेल छूट रहा है। तो अभी हम डालते हैं लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है डेढ़ चम्मच। अगर आपके पास ज़्यादा तेज़ लाल मिर्च पाउडर है तो आप कम डालें। और उसके बाद मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है और हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है। और इसके बाद डाल देना है गरम मसाला आधा चम्मच। गरम मसाला जो हमारे घर में अवेलेबल होता ही है तो वही हमें इसमें डाल देना है। गरम मसाले से हमारे सब्जी को और भी जो स्वाद होता है निखर के आता है, तो इसीलिए मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया है। तो इसे भी हम अभी जब तक तेल नहीं छूटता है तब तक इसे भी हमें पका लेना है। सारे इंग्रेडिएंट्स को मसालों में मिला लेना है और उसके बाद थोड़ा सा पानी मिला लेना है ताकि वो मसाले नीचे चिपके ना और जो मसाला है अच्छे से पके। तो देखिए इस तरीके से जब तक तेल छूटता है तब तक हमें इसे पका लेना है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि मसाला कितना बढ़िया तरीके से पक गया है। देखिए कितना अच्छा तरीके से यहाँ पे तेल छूटा है, तो हम समझ सकते हैं कि जो हमारा मसाला है बहुत अच्छे तरीके से पका है। तो इसके बाद कटहल हम इसमें डाल देते हैं। जो मैंने बॉईल करके रखे थे वही कटहल मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो कटहल को मैं अभी मसालों में मिला लेती हूँ, उसके बाद इसमें गर्म पानी डाल देते हैं। देखिए इस तरीके से कटहल को अच्छे तरीके से मसालों में मिला लेना है और ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डाल देना है। कटहल कैसे समझे कि बॉईल हो गया है, तो ये सवाल आपके दिमाग में ज़रूर आया होगा। कटहल के अंदर आपको एक चाकू डाल के टेस्ट करना है कि कटहल पके है या नहीं, तो उसमें अंदर अगर चाकू जाता है तो हमारे कटहल पक गए। देखिए मैंने सब्जी में अभी पानी डाल दिया है, तो एक उबाल आने तक सब्जी को पका लेंगे। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी ये सब्जी बनती है और जो नॉनवेज खाते हैं उनके लिए तो एक, एक बढ़िया ऑप्शन है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, त्यौहार होता है, कोई कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आते हैं तो नॉनवेज नहीं खा सकते, तो ये सब्जी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नॉनवेज से बहुत बढ़िया लगती है ये सब्जी। ये सब्जी आप अगर घर पे बनाते हैं तो यकीन माने नॉनवेज खाना तो बंद ही कर देंगे। सो गाइज़, मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और घर पे ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए और साइड के बेल आइकॉन को दबाइए ताकि मेरी जो न्यू वीडियो आती है उसकी notification आपको सबसे पहले मिलती है और वो वीडियो आपसे मिस नहीं होता। देखिए अभी सब्जी को एक उबाल आ गया है तो हमारी सब्जी अभी बन गई है। तो इसके ऊपर से हरा धनिया गार्निश के लिए हम डाल सकते हैं। सो गाइस, फिर मिलते हैं ऐसी ही एक न्यू डिश न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।